भारत में कम दाम में अच्छे लूक और फीचरस वाली कॉंपेक्ट एस्वी कारों की कमी भारत में वैसे तो नहीं है निसान ने भी अपनी जबरदस मैगनाइट को लॉंच करके भारत में पूर्ण रूप से धमा का मचाया था अब देज की प्रभू कान निर्माता कमप्टी यानी महंदरा मोटर्स हाटो मिर्माता कमप्टी ने अपनी जबरदस माइक्रो SUV कार XCV200 को फाइनली खास विरिन के साथ लॉंच करने का भारत में निलने ले लिया है माइक्रो HCV कार को पूर्ण रूप से काफी लंबे समय से स्पॉर्ट तथा टेस्टिंग के दौरान भारत में देखा जा चुका था अब फाइनली कंप्री ने इन लंबे इंतजार के बाद इस कार को एक नए माइक्रो HCV इस्टाइल रूप में लॉंच करने का फैसलाथ ले लिया है आईए जानते हैं कि खास बात इस जबरदस माइक्रो HCV कार में क्या कुछ इस जबरदस कार को अलग बनाती है संभावित कीमत की बात करी तो मार्केट में आने वरी महेंद्रा की जबरदस माइक्रो HCV कार यानि 2000 को भारत में दो विकल्प आप्शन के साथ लाया जा रहा है जिस कार में आप सभी को नॉन टर्बो चार्ज सथा एक टर्बो चार्ज पैट्रल इंचन विकल्प देखने को भारत में मिल सकता है इस कार की केमत भारती बाजार में XCV400 से करीबन एक लाग रुपे सस्ती होनी वाली है आप अन्जादा लगा सकते है कि इस जबरदस माइक्रो HCV कार को भारत के लिए एक बज़ेट सेग्मेंट के लिए तयार किया गया है भारत में आने वाली नेक शेनरेशन XCV200 की स्टार्टिंग कीमत 3.40 लैक रुपीस से लेकर 5.86 लैक रुपीस एक शुरूम प्राइस जाने की सुम्मीदे लगाई जारी इस प्राइस रेंज के अंदर ये XCV200 भारत में वाक्य में ही धैल का मचा सकती है क्योंकि इस प्राइस रेंज के अंदर भारत में कोई भी SCV अभी मौजूद नहीं है महिंदर ने अपनी XCV200 को इस प्राइस रेंज की चलते काफी एडवांस फीचर्स, इंजन टेक्नोलजी, न्यू स्पेसिफिकेशन्स, इंटीर के साथ भारत में लांच करने का फैसला ले लिया है तो मार्केट में आने वली नई माइक्रो HCV कार यानी XCV200 का डेजाइन पूर्ण रूप से भारत के लिए बोल्ड तयार किया गया है इसके फ्रेंट में आप सभी को होरिजेंटल लाइनप के साथ अपडेट रेटीन ग्रील दिखाई देती है इसके फ्रेंट ग्रील को अपडेटेट तथा टेल लाइट सथा फ्रेंट में आप सभी को LED प्रोजेक्टर हेट्टेम्स का सेटप दिखाई देता है जोकि वाके में ट्विल लाइट स्लिक त्वारा संच्छा लिप किया गया है यानि XCV300 और XCV400 के मुकाबले इस कार के फ्रेंट लुक को काफी एग्रेसिव तथा एक फीचरिस डिजाइन देने की कोशिश महिंद राने की है कुल मिलाकर करें तो ये कार वाके में ही काफी खुबसूरत फारत के लिए डिजाइन की गई है इस कार में आप सभी को कम्टी फिटेट 16 इंच के रेमेंट का डूल टोन कलर आप्शन के साथ एलाई बिल साजा कम्टी ने किये है क्योंकि आप सभी को वाके में ही इस कार को मस्कुलस लुक दे रहे है कम्टी ने इसके इंटीनियर में भी काफी बड़े बदलाव किये है तता साइट प्रोफाइल की बात करें तो इस ब्लू लाइन करेक्टिविटी कंट्रोल सिस्टम के साथ आप सभी को बिल्कुल ब्रैंड न्यू स्टेनलेस स्टील से अपडेट हैंडल बार दिखाई देती है जिसमें कॉम फीशिंग का काफी अच्छा इस्तमाल किया गया है इस जबरदस माइक्रो एस्टीवी कार के इंटीनियर के बारे में इंटीनियर के डिजाइन को काफी स्टाइलिश पॉन रूप से भारत के लिए डिजाइन किया है जिसके प्लास्टिक की क्वालिटी और फिट फिनिशिंग बिल्कुल इस कार पे सेट होती है वहीं इसमें स्पेस काफी अच्छा आप सभी को दिखाई देता है कहने को तो यह माइक्रो एससीवी कार है मगर बैटने के बावसूद इस कार में पांच लोग असानी से बैट के भी सफर कर सकते है फ्रंट और रियर दोनों सीटों पर अच्छा खासा हैंड और लेधर का इस्तमाल कम्प्री ने किया है जो कि कमफर्ट के मामले में गाको को एक भैतरीन एक्सपीरिंस ट्राइविंग के टाइम देनी वाला है सीटों पर अच्छे फोल्टिंग अपडेट्स के साथ इसके अलावा इसमें काफी अच्छे फिरीशिंग भी देखने को आप सभी को इंटीरियर में मिल इसकार के इंटीरियर में दोनों साइट आप सभी को आप सभी को आप सभी को मिला है इसकार में USB कनेक्टिविटी पोर्ट सिस्टम के साथ वाइलेश शर्जिंग की सुविदा भी मिलती है यानि आप अपने स्मार्टफोन को आसानी से पूल रूप से कम समय में जल्दी से जल्दी चार्ज कर सकते हैं साथ इससाथ इस कार के डैश पोर्ट में आपको सभी को कमटिफिट एमगेट लाइटिंग सिस्टम आप्शन देखने को मिलता है जो कि वाक्य में आप सभी के कार को नाइट मोड में काफी अच्छा अनुभव एक्सपिरियंस लाइटिंग में देता है साथ इससाथ एक्सिवी टू डॉबल सीरो में कमटिफिट ने दो मोड यानि एको तथा स्पोर्स मोड को शामिल किया है जो कि राइट करते वे आप अपने दोरान सेट करके इन मोडों का पूल रूप से लाब उठा सकते है सबसे बड़े एक बात करें इस कार की फीचर्स की तो इस कार में आप सभी को छोटा नहीं बलकि 8 इंच का बड़ा तच स्क्रीन इंफोटेट पिंट आप्शन देखने को मिलता है जो कि वाइलेस कनेक्टिविटी एपल कार प्ले सपोर्ट एंड़ोएड आटो को सपोर्ट करता है इसके अलावर इसमें आप सभी को क्रूस कंट्रोल 360 डिग्री फ्रंट कैमरे के साथ इसाथ एंड बिल इंटीर कैमरा भी आप्शन दिखाई देता है प्लिम लागे करें तो इंटीर के मामले में इस कार को किसी कार से पीछे नहीं रखा गया है यानि प्लिम इंटीर के साथ कम लागत के चलते इस कार को भारत में डिजाइन किया गया है तो आखेकार महिंद्रा ने अपनी माइक्रो सेवी कार के अंदर कौन से इंजिन का प्रयोग किया है जिस दुरान इस SUV कार को भारत में बेज सब्जी से इंतजार के बाद लाय जा रहा है तो आप सभी की जानकारी के बता दो कि मार्केट में आने वाली महींद रखी XCV200 वाके में ही दो इंजन पिलकल्प आप्शन द्वारा लाय जारी है आनि इस कार में आप सभी को 1.0 लीटर के साथ इसाथ 1.5 लीटर का डीजल इंजन आप्शन भी दिखाई दीता है नॉन टर्बो चार्ज विकल्प आप्शन द्वारा संचा लिद किया गया है कार में आप सभी को 1.0 लीटर का फोर्स लेंडर टर्बो चार पैट्रल इंजन आप्शन देखने को मिलता है जो कि भारत की सड़कों पर किसी भी दोरान आप सभी को 72 PSP की मैक्सिम पावर के साथ 120 एनेम का टॉक्शन डेट कर पाने में शिंता रखता है हमारी आने वाली XCV200 के अंदर मार्किट में 5-speed EMT यानि Automatic Transmission विकल को चुना गया है या पैट्रोल के बढ़ते दामों से चुट्टी पाने के लिए आप इस कार के fuel efficient engine option द्वारा टर्बो विकल्प को पूर रूप से बाय कर सकते क्योंकि ये कार निर्माता कंप्टियां अपनी जबर्दस inbuilt body के साथ अपनी कारों को launch करती है जो कि लेने के बाद घ्राकों को पूर्ण रूप से कम दिक्तत का सामना करना पड़ता है क्योंकि माहिंद्र अपनी कारों को Maha platform पर design करती है जिसके चलते इन जबर्दस country की कारों को 70% तक stainless steel body द्वारा design किया जाता है देखे में तो ये कार heavy तथा muscular चलूप वाली लगती है यानि भारी के साथी साथ इस कार को काफी bold भी माना जाता है मगर बिल्कुल ऐसा नहीं है इस platform के चलते कार को काफी मजबूती के साथ हलका design किया जाता है जो कि light weight के चलते आप सभी को engine जादा performance जादा mileage भारत की सड़ को पर परदान करता है साथी साथ global NCP के तहत तता crash मारगों के तहत इस कार को भारत में पूरे 5.7 की rating प्रोवाइट की है तो भारत में इस कार को control room से काफी advanced safety features के साथ लाए गया है जिसमें आप सभी को front पे 4 airbags, ABD यानि ABS technology के साथ update करते वे design किया गया है इस कार में आप सभी को cruise control से लेकर climate control, 360 degree back तता front camera की सुविदा, IFSO fixture eye locking system, साथी साथ इस कार में ambient update system के साथ connection control जैसे updated safety features देखने को मिलते हैं दोस्तों देनी की इस बात की अगर आप एक ऐसी compact SUV खरीदे का मन बना रहे हैं जिसमें बढ़िया look तता features तता space और performance हो और आप अपनी budget को ज़्यादा spend ना कर पाए इस SUV कार को पूर्ण रूप से आप सभी के लिए ही design किया गया है तो अगर आप इस कार को book करना चाते हैं घर बैटें तो जल्दी से comment box में जईए अपना नाम तता city का नाम लिखके हमें comment करिये मैं दूँगा आप सभी को link चाहां पर visit करके पूर्ण रूप सिकार की जानकारी लेकर आप अपने लिए book कर सकते है वीडियो पसंदा आया तो भी ना like करें बिल्कुल मज़ेगा मिलेगे नेक्स इंटरस्टिंग अपकमिंग न्यू अपडेट्स के साथ इसी चैनल पे धन्नेवाद